Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. Mewar के इतिहास में ही आज हमारा टॉपिक है महाराणा कुंभा का। तो महाराणा कुंभा जो हैं वह rajasthan के शासकों में सबसे सर्वश्रेष्ठ शासक माने जाते हैं, ठीक है, क्योंकि इनके काल को क्या माना जाता है? इनके काल को सांस्कृतिक दृष्टि से मेवाड़ के इतिहास का स्वर्ण युग माना जाता है। जहां हमने मध्यकालीन मेवाड़ का जो स्वर्ण युग है वह किसे माना था? मेवाड़ के शासक जैत्र सिंह को। और वहीं सांस्कृतिक दृष्टि से, यानी सांस्कृतिक दृष्टि से मेवाड़ के इतिहास का स्वर्ण युग है महाराणा कुंभा, क्योंकि इन्होंने इतने अधिक दुर्गों का निर्माण करवाया था। जो वीर विनोद में कवि राज श्यामल दास हैं वो तो ये कहते हैं कि मेवाड़ में ही चौरासी में से बत्तीस दुर्गों का निर्माण कराने वाले थे महाराणा कुंभा। तो इसी वजह से महाराणा कुंभा के शासनकाल को सांस्कृतिक दृष्टि से स्वर्ण युग माना जाता है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं महाराणा कुंभा का टॉपिक। तो इनका शासनकाल है चौदह सौ तैंतीस से चौदह सौ अड़सठ ईस्वी का। इनके पिता हैं मोकल, माता हैं सौभाग्यवती देवी और इनके संरक्षक जो हैं वह हैं रणमल। इनके दो पुत्र थे रायमल और उदा, और ये उदा ही महाराणा कुंभा का मृत्यु का जो है वह माना जाता है कि उदा जो है इसी ने महाराणा कुंभा की हत्या की थी और मेवाड़ में पितृहंता कहलाता है उदा। सांस्कृतिक दृष्टि से मेवाड़ का इतिहास का स्वर्णयुग माना जाता है, क्योंकि इन्हीं के समय कुंभलगढ़ दुर्ग, अचलगढ़ दुर्ग, ठीक है, इसी तरीके से जो है विजय स्तंभ का निर्माण भी इन्हीं के शासनकाल में होता है। पैंतीस वर्ष तक इनका शासनकाल था जो कि सर्वाधिक था, और ये पॉइंट जो है वो एग्जाम में पूछा जा चुका है कि सर्वाधिक जो शासनकाल है वह किसका रहा है मेवाड़ के इतिहास में, तो महाराणा कुंभा का रहा है पैंतीस वर्ष का, ठीक है, ये पैंतीस वर्ष याद रखिएगा। कुंभा जो थे वो एक विद्वान भी थे, विद्या अनुरागी शासक थे। इनका राज तिलक जो है वह चित्तौड़गढ़ में हुआ था। इन्होंने अपनी शक्ति का प्रमुख केंद्र जो है वह चित्तौड़ और कुंभलगढ़ दोनों को बनाया था। इनका राज तिलक होता है चित्तौड़गढ़ में। व्यक्तित्व देखिए, कलम, कटार और कला, इन तीनों का ही त्रिवेणी संगम थे इनके व्यक्तित्व में, कलम, कटार और कला का। तो भारतीय वास्तुकला का जनक जो है वह महाराणा कुंभा को माना जाता है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि कुंभा ने बत्तीस दुर्गों का निर्माण करवाया था, जिसमें सिरोही, अचलगढ़, कुंभलगढ़ जो थे वो तो प्रसिद्ध हैं। और कवि राजा श्यामल दास भी यही कहते हैं कि कुंभा ने मेवाड़ के चौरासी में से बत्तीस दुर्गों का निर्माण करवाया था।
उपाधियां देखिए, इन्हें कई उपाधियां प्राप्त थी। इन्हें अभिनव भरताचार्य, राणे राय, राणो रासो, हाल गुरु, चाप गुरु, शैल गुरु, अश्वपति, नरपति, गजपति, राजगुरु, दान गुरु, परम गुरु, हिंदू सुरताड़, गजपति, महाराजाधिराज और साहित्यकारों का आश्रयदाता। ठीक है, इतनी सारी उपाधियां जो हैं महाराणा कुंभा को प्राप्त थी। तो ये बार बार आपको बोलना है, अभिनव भरताचार्य, राणे राय, राणो रासो, हाल गुरु, चाप गुरु, शैल गुरु, तो इस तरीके से थोड़ा बांट कर याद करिएगा। ठीक है, अश्वपति, नरपति, गजपति और इसके अलावा राजगुरु, दान गुरु, परम गुरु, ये तीन तीन में डिवाइड करके याद करिएगा, याद हो जाएंगे। हिंदू सुरताड़ और गजपति। तो इनकी उपाधियों के बारे में भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। कुंभा द्वारा रचित ग्रंथ संगीत राज, संगीत मीमांसा, सूर्ण प्रबंध, कामराज रतिसार, हरवर्तिका, चंडी शतक की व्याख्या। तो ये कुंभा द्वारा रचित ग्रंथ हैं। इसके अलावा गीत गोविंद व संगीत रत्नाकर पर महाराणा कुंभा ने टीका लिखा था। कानड़ व्यास का एकलिंग महात्म्य, इसका जो पहला भाग है, इसका जो प्रथम भाग है राजवर्णन, ये किसके द्वारा लिखा गया है? महाराणा कुंभा के द्वारा लिखा गया है। और इसी एकलिंग महात्म्य में कुंभा को वेद, स्मृति, मीमांसा, उपनिषद, व्याकरण, राजनीति और इसमें सभी में रुचि रखते थे महाराणा कुंभा। तो ये चीज याद रखिएगा कि कानड़ व्यास के एकलिंग महात्म्य में इन सभी चीजों में रुचि रखते थे महाराणा कुंभा, ऐसा बताया गया है। और इसी कानड़ व्यास के एकलिंग महात्म्य का जो पहला भाग है वह राजवर्णन कुंभा ने लिखा है। उसके बाद देखिए, स्वयं को परम भागवत कहा और आदिवराह की उपाधि धारण की। महाराणा कुंभा के बारे में जानकारी हमें कहां-कहां से मिलती है? तो देखिए, एक तो हमें कुंभलगढ़ प्रशस्ति से मिलती है, कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति से मिलती है, रणकपुर प्रशस्ति से मिलती है। तो कुंभलगढ़ प्रशस्ति जो है वह 1460 ईस्वी महेश द्वारा जो है वह रचित है, जिसमें कुंभा को धर्म व पवित्रता का अवतार, दानी राजा भोज और कर्ण से बढ़कर बताया गया है। वहीं कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति जिसके रचनाकार हैं अत्रि और पुत्र महेश। कुंभा को नंदेश्वर, तारकेश्वर, संग्राम, विशंबरो जो है वो उसमें कहा गया है, किसमें? कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति में। वहीं पर देखिए रणकपुर प्रशस्ति में जो कि चौदह सौ उनतालीस में जैन व्यापारी धरण शाह के द्वारा बनवाई गई थी और इसके शिल्पी हैं देपाक। यह क्वेश्चन भी एग्जाम में आ चुका है कि रणकपुर प्रशस्ति जो है वह किसने बनवाई थी, तो यह जैन व्यापारी धर्णक शाह ने बनवाई थी। देखिए ये जो नोट्स हैं ये आपके लिए इतने ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ये पूरा का पूरा सिलेबस आपका कवर करेंगे और यहाँ से ही प्रश्न जो है वो आपके पूछे जाएंगे। तो इनको तो आपको एक एक पॉइंट को तो इतना रट लेना है, बिल्कुल घोल कर समझिए, इसको पी जाना है आपको, ठीक है। रणकपुर प्रशस्ति जो कि जैन व्यापारी धर्णक शाह ने बनवाई थी, इसमें 1444 खंभे हैं, इसीलिए यह मंदिर जो है वो स्तंभों का वन कहलाता है, ठीक है। तो इतने सारे खंभे होने की वजह से ही इस मंदिर को स्तंभों का वन कहा जाता है। अब देखिए 1437 का सारंगपुर का युद्ध, ये युद्ध जो है वह बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी युद्ध विजय के उपलक्ष्य में विजय स्तंभ का निर्माण जो है वो कुंभा करवाते हैं। तो यहाँ एक तरफ मेवाड़ के महाराणा कुंभा होते हैं और दूसरी तरफ होते हैं मालवा के महमूद खिलजी। तो यहाँ पर देखिए आक्रमण जो है वो सबसे पहले कुंभा के द्वारा किया जाता है मालवा के महमूद खिलजी पर, ठीक है। और जिसमें इनकी जो सेना होती है महमूद खिलजी की वो हार जाती है और हार कर वो भाग जाती है और भाग कर जो है वह मांडू चली जाती है और जहां पर भी जो महाराणा कुंभा है इनका पीछा करते हैं और इस महमूद खिलजी को क्या करते हैं, बंदी बना लेते हैं और छह महीने तक चित्तौड़ में रखने के बाद इसको मुक्त भी कर देते हैं। लेकिन क्या होता है, मुक्त होकर भी ये महमूद खिलजी जो है वो बार-बार कुंभा के विरुद्ध युद्ध करता है, लेकिन कभी भी सफल नहीं होता है। यहाँ तक कि ये जो मालवा का महमूद खिलजी है ये क्या करेगा, षड्यंत्र रचेगा। गुजरात के जो शासक हैं कुतुबुद्दीन, उनके साथ क्या है, मिल जाएगा, ठीक है। गुजरात के शासक कुतुबुद्दीन से क्या करेगा, मित्रता कर लेगा, संधि कर लेगा और दोनों मिलकर ही महाराणा कुंभा पर क्या करेंगे, आक्रमण करेंगे। फिर भी महाराणा कुंभा जो हैं वह इतने प्रतापी शासक थे कि मालवा और गुजरात इन दोनों की संयुक्त सेना को भी ये हरा देते हैं, ठीक है। इसीलिए अपने समय का सबसे सर्वाधिक शक्तिशाली शासक जो है वो महाराणा कुंभा को कहा जाता है। महाराणा कुंभा द्वारा मांडू मालवा के महमूद खिलजी पर आक्रमण किया जाता है, क्योंकि महमूद खिलजी ने कुंभा के जो विरोधी हैं महपा पवार और एका को शरण दे रखी थी। तो आपको याद आया होगा चाचा और मेरा, ठीक है। तो ये चाचा और मेरा जिन्होंने क्या किया था, इनके पिता मोकल की हत्या कर दी थी। महाराणा कुंभा के जो पिता थे मोकल, इनकी हत्या कर दी थी। तो इन्हीं का जो बेटा है महपा पवार और एका, तो इनको शरण जो है महमूद खिलजी ने दे रखी थी, जबकि महाराणा कुंभा जो है इनकी हत्या करना चाहते थे। तो दुश्मनों को शरण देगा तो वह दुश्मन ही कहलाएगा। तो इसी वजह से महमूद खिलजी पर आक्रमण करते हैं महाराणा कुंभा। यहाँ पर महमूद खिलजी द्वारा पहले आक्रमण नहीं किया जाता, बल्कि महाराणा कुंभा द्वारा किया जाता है।
कुंभा जो है मालवा सुल्तान को बंदी बनाकर साथ ले जाता है, ऐसा वीर विनोद श्यामल दास जी कहते हैं। वीर विनोद में श्यामल दास जी द्वारा कहा गया है कि जो महाराणा कुंभा है वह सारंगपुर युद्ध जब हो जाता है उसके बाद मालवा के सुल्तान को बंदी बनाकर चित्तौड़ ले जाता है और उसके बाद इनको रिहा भी कर देता है। मैंने आपको अभी स्टोरी बताई थी। सारंगपुर विजय के उपलक्ष्य में ही कुंभा ने विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। तो ये देखिए विजय स्तंभ है जिसे कीर्ति स्तंभ भी कहते हैं। इसकी नौवीं मंजिल पर कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति लिखी हुई है जिसके निर्माणकर्ता हैं कवि अत्रि पुत्र महेश हैं। और इस विजय स्तंभ के वास्तुकार हैं जेता, नापा, पूंजा और एक शब्द और लिखिएगा पोमा, ठीक है, जेता, नापा, पूंजा और पोमा। तो ये चित्तौड़गढ़ दुर्ग में ही स्थित है विजय स्तंभ और इसका जो निर्माण कार्य है वह 1440 से 1448 ईस्वी तक चला था। इसमें देखिए नौ मंजिल है और इसमें एक सौ सत्तावन के लगभग जो है वह सीढ़ियां हैं। भगवान विष्णु को समर्पित है, विष्णु ध्वज इसे कहा जाता है, मूर्ति कला का विश्वकोश भी इसे कहा जाता है। हिंदू देवी देवताओं का इसे अजायब घर कहा जाता है। राजस्थान पुलिस व माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का प्रतीक चिन्ह किसे कहा जाता है? विजय स्तंभ को ही कहा जाता है और इसे विक्ट्री टावर भी कहते हैं। यह विजय स्तंभ जो है वह नौ मंजिला है। इसकी ऊंचाई जो है वो 122 फीट है, कहीं-कहीं पर आपको 120 फीट लिखा हुआ भी मिलेगा, ठीक है। चौड़ाई जो है वह 30 फीट है, सीढ़ियां जो हैं वह एक सौ सत्तावन है। खर्च जो है इसमें कितना आया? लगभग 90 लाख रुपए का खर्च जो है वह इसमें आया था। और इसके वास्तुकार जो हैं, शिल्पी हैं, वह नापा है, पोमा है और पूंजा है। तो कहीं-कहीं पर इनका नाम जो है वह आपको नाथा भी मिलेगा। इसकी तीसरी मंजिल पर नौ बार अल्लाह शब्द अंकित है। 15 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को एक रुपए का डाक टिकट जो है जारी किया गया था। ये भी याद रखिएगा कि 15 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को एक रुपए का डाक टिकट भी जारी किया गया था। तो ये सभी विशेषताएं जो हैं विजय स्तंभ के बारे में हैं, ये आप लोगों को याद रखनी है। कर्नल जेम्स की बुक है, कर्नल जेम्स टॉड की annals and antiquities of Rajasthan, ठीक है, उसमें विजय स्तंभ की तुलना जो है वह कुतुब मीनार से की गई है। तो इस बुक का नाम जो है वो पीडीएफ में लिख दिया गया है, यहाँ पर थोड़ा सा गलत हो गया था। कर्नल जेम्स टॉड की जो बुक है उसका नाम है annals and antiquities of Rajasthan. तो इसमें विजय स्तंभ की तुलना कुतुब मीनार से की गई है। वहीं फर्ग्यूसन ने विजय स्तंभ की तुलना रोम के टार्जन से की है। विजय स्तंभ का जो ऊपरी भाग है वह क्षतिग्रस्त हो गया था, तो उसके बाद महाराणा स्वरूप सिंह ने इसका दोबारा से पुनर्निर्माण करवाया था। अब देखिए चित्तौड़ दुर्ग में ही स्थित है जैन कीर्ति स्तंभ। ठीक है, जैन कीर्ति स्तंभ जो है वह चित्तौड़ दुर्ग में ही स्थित है। वहीं विजय स्तंभ नौ मंजिल था, यह सात मंजिला इमारत है, छिहत्तर फीट ऊंचाई है इसकी, छियानवे इसमें सीढ़ियां हैं। और पहले जो तीर्थकर हैं आदिनाथ ऋषभदेव, इनको समर्पित है जैन कीर्ति स्तंभ। इसका निर्माणकर्ता जो है वो कौन है? जैन व्यापारी जीजा शाह बघेरवाल। अब ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया है। तो देखिए जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं अभी तक वो तो मैं आपको बताती ही चल रही हूँ ताकि आप लोग इनको इग्नोर ना करें। इसी टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे भी जाते हैं। ठीक है, तो याद रखना है कि जैन कीर्ति स्तंभ जो है इसके निर्माणकर्ता हैं जैन व्यापारी जीजा शाह बघेरवाल। राणा कुंभा के सामने देखिए दो समस्याएं थीं। पहली समस्या के बारे में हमने अभी पढ़ा था कि अपने पिता के हत्यारों से बदला लेना। कुंभा सेनापति रणमल और राघव सिसोदिया के नेतृत्व में आक्रमण करता है और चाचा मेरा मारे जाते हैं। तो यहाँ पर चाचा मेरा मारे जाते हैं तो एक समस्या कुछ कम हुई, लेकिन चाचा का पुत्र जो है वो महपा पवार और एका मालवा चले जाते हैं, जिस वजह से क्या होता है, सारंगपुर का युद्ध होता है। ठीक है, वहीं पर दूसरी समस्या जो है वह आती है कि कुछ समय बाद कुंभा को पता लगता है कि सेनापति रणमल जो है वह मेवाड़ पर अधिकार करना चाहता था। तो हमने देखा था कि रणमल जो है जिसकी मंशा पहले से ही थी कि वह मेवाड़ पर अधिकार करना चाहता था। तो 1438 में, लेकिन क्या होता है 1438 में रणमल की क्या हो जाती है, उसकी प्रेमिका भारमली द्वारा ही हत्या कर दी जाती है। तो ये जो आपको डेट है याद रखनी है, 1437 में सारंगपुर का युद्ध होता है, उसके एक साल बाद ही रणमल की हत्या हो जाती है। तो रणमल का जो बेटा होता है राव जोधा, वो फरार होकर काहुनी गांव जो है वो चला जाता है मारवाड़ में और वहां पर जोधपुर शहर बसाता है। और यहाँ पर भी कुंभा जो है वो मंडोर पर अधिकार कर लेते हैं, लेकिन हंसाबाई जो है उनके कहने पर कुंभा और राव जोधा के बीच संधि हो जाती है और जोधपुर जो है वह कुंभा के द्वारा जोधा को वापस दे दिया जाता है। ठीक है, तो यह संधि जो है वो कहलाती है चौदह सौ तिरपन की, जिसे आवल वावल की संधि कहा जाता है और कई बार एग्जाम में ये भी पूछा गया है। तो, तो आप सोच रहे होंगे कि मैम कहती हैं कि ये भी पूछा गया है, वो भी पूछा गया है, लेकिन ये क्वेश्चन जो है वो पूछे जा चुके हैं और ऐसे ही क्वेश्चन जो हैं घुमा फिरा कर आपके एग्जाम में पूछ लिए जाएंगे दोबारा से। तो देखिए हंसाबाई का बेटा जो है वो मोकल है, मोकल का बेटा है महाराणा कुंभा और इसका पुत्र है रायमल। और वहीं पर मारवाड़ के रणमल हैं, उनका जो बेटा है वह है राव जोधा, जो कि जोधपुर शहर बसाता है, और पुत्री जो है वह इसकी है श्रृंगार देवी। तो इस संधि में क्या होता है कि रायमल और श्रृंगार देवी इसके बीच में क्या हो जाता है, विवाह हो जाता है। तो इसे ही चौदह सौ तिरपन की आवल बावल की संधि कहा जाता है। जोधा की जो बेटी है श्रृंगार देवी, इनके द्वारा चित्तौड़ में ही घोसुंडी की बावड़ी का निर्माण करवाया जाता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट लाइन है। उसके बाद देखिए चौदह सौ छप्पन ईस्वी में चंपानेर की संधि। तो मैंने जो स्टोरी सुनाई थी आपको, तो उसमें देखिए कि जब सारंगपुर का युद्ध होता है और महमूद खिलजी जो है वो पराजित हो जाता है, लेकिन फिर भी बार-बार जो है कुंभा के लिए युद्ध की तैयारी जो है वह करता है। अब की बार ये क्या करता है कि गुजरात के जो कुतुबुद्दीन है उनके साथ करता है संधि मेवाड़ पर आक्रमण करने के लिए। तो इसे चंपानेर की संधि कहा जाता है चौदह सौ छप्पन ईस्वी की। ठीक है, तो ये दोनों आपस में संधि कर लेते हैं महाराणा कुंभा को पराजित करने के लिए। लेकिन महाराणा कुंभा जो है वो इतने शक्तिशाली होते हैं कि चौदह सौ सत्तावन ईस्वी में बदनौर का युद्ध होता है भीलवाड़ा में, जहां पर इन दोनों की जो संयुक्त सेना होती है इसको भी हरा देते हैं महाराणा कुंभा। चौदह सौ अड़सठ में मामा देव कुंड के पास कुंभा के जो बड़े पुत्र हैं उदा, इनके द्वारा कुंभा की हत्या कर दी जाती है। इसी वजह से उदा को पितृहंता कहा जाता है। जनता द्वारा उदा के भाई रायमल को गद्दी पर बिठा दिया जाता है। अब जो उदा जो है वह अपने पिता की हत्या करता है, इसी वजह से रायमल को गद्दी पर बिठा दिया जाता है। कुंभा के द्वारा किए गए निर्माणकारी दुर्ग, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है निर्माणकारी दुर्ग। श्यामल दास के वीर विनोद में मेवाड़ के चौरासी में से बत्तीस दुर्ग का निर्माण करवाया था महाराणा कुंभा ने। तो चौरासी में से बत्तीस दुर्ग तो किसने बनवाए? महाराणा कुंभा ने बनवाए, जिसमें सबसे ज्यादा देखिए इंपॉर्टेंट है कुंभलगढ़ दुर्ग चौदह सौ तैतालीस से और उनसठ तक के बीच में। यह राजसमंद उदयपुर में स्थित है। और ये क्यों बनवाया गया था? कुंभा के द्वारा इनकी पत्नी जो थी कुंभल देवी, इनकी याद में बनवाया गया था। इनके जो वास्तुकार हैं, कुंभलगढ़ दुर्ग के जो वास्तुकार हैं वो हैं मंडन, ये एक गुजराती शिल्पी थे। वहीं विजय स्तंभ के जो वास्तुकार थे वो हमने देखे जैता, नापा, पोमा और पूंजा थे। ठीक है, और कीर्ति स्तंभ जो है जो कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति है उसके थे कवि अत्रि पुत्र महेश। और वहीं पर हमने जैन कीर्ति स्तंभ देखा था जिसके निर्माण करता है जैन व्यापारी जीजा शाह बघेरवाल। ठीक है, तो बार बार इन चीजों को पढ़िए जिससे ये चीजें याद हो जाएंगी। वास्तुकार जो मंडन था उसके ग्रंथ थे, देखिए तो ये याद रह जाएंगे क्योंकि सभी ग्रंथों में इसने अपना नाम जो है वो ऐड किया है। देखिए रूप मंडन, वास्तु मंडन, शगुन मंडन, प्रसाद मंडन और वैद मंडन। इसके अलावा देवमूर्ति प्रकरण और राज वल्लभ। तो थोड़ा सा इसमें ट्रिक लगाइएगा कि भगवान को जो है वह प्रसाद चढ़ाया जाता है, शगुन चढ़ाया जाता है, ठीक है। उनकी जो भगवान की मूर्ति होती है उनके ऊपर हम वस्तु का शगुन प्रसाद जो है वो चढ़ाते हैं, जिससे कि उनके रूप में क्या आया, निखार आया। इस ऐसे इस तरीके से याद करने के लिए मैं आपको बता रही हूँ, तो याद रह जाएगा। मंडन का भाई था नाथा, जिसने वास्तु मंजरी लिखा था, और इनका बेटा था गोविंद। अब देखिए इसी कुंभलगढ़ में कटारगढ़ है, ठीक है। ये जो कुंभलगढ़ है इसमें कटारगढ़ है, जिसे मेवाड़ की क्या कहा जाता है, आंख कहा जाता है। और यहीं पर कुंभा का क्या था, निवास स्थान था। यह 36 किलोमीटर लंबी दीवार है कुंभलगढ़ की, जिसे भारत की महान दीवार कहा जाता है, जो कि विश्व की दूसरी सबसे लंबी दीवार कही जाती है। इसके अलावा देखिए कुंभलगढ़ के अलावा अचलगढ़ दुर्ग बनवाया, जो कि आबू सिरोही में है, बसंती दुर्ग सिरोही में है, मचान दुर्ग सिरोही में है, भोमट दुर्ग जो है भोराट के पठार के ऊपर है, जो कि भीलों की शक्ति पर नियंत्रण के लिए बनवाया था। बैराठ दुर्ग जो कि मेरों के बढ़ते प्रभाव को रोकने के लिए बनवाया था। तो इतने सारे जो हैं चीजें बनवाई महाराणा कुंभा ने। महाराणा कुंभा ने कुंभ स्वामी के मंदिर का निर्माण करवाया, मीरा मंदिर बनवाया। भंडारी बेलफा ने चित्तौड़ में श्रृंगार चवरी के मंदिर का निर्माण करवाया था महाराणा कुंभा के शासनकाल में। और महाराणा कुंभा के जो संगीत गुरु वो थे सारंग व्यास। तो इस तरीके से हमने महाराणा कुंभा का टॉपिक जो है वो पूरा पढ़ लिया है। आप लोगों को याद भी आया होगा, एक एक करके हमने पॉइंट को पहले हर चीज को जो है स्टोरी में हमने देखने की कोशिश की और उसके बाद हमने नोट्स के द्वारा भी उसे समझा। लेकिन फिर भी आपको वीडियो जो है एक दो बार देखनी है जिससे कि चीज़ें बार-बार याद आ जाएं और नोट्स के द्वारा आप लोग जो है पीडीएफ के द्वारा आप लोग ये चीज़ें जो है वो याद करेंगे तो आपके एग्जाम में बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। तो यहाँ से जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं 100% उनका सिलेक्शन होगा, क्योंकि हम बिल्कुल सिलेबस के अकॉर्डिंग चल रहे हैं और हमारा मैटर जो है वो बिल्कुल कंप्लीट है। यहाँ से बाहर जो एग्जाम में क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। लेकिन इस चीज को याद रखिए कि चीज जो है इनको समझने की कोशिश करिए, क्योंकि क्वेश्चन जो है वह किस तरीके से पूछा जाएगा ये तो एग्जामिनर पर डिपेंड करता है, लेकिन फैक्ट जो है वो यही रहते हैं जो कि आपको लर्न करने हैं। तो इसी तरीके से मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.